This channel is for education purpose and we do not recommend you to buy or sell any stocks. Before investing in our predictions, please take advice from your financial advisor. We are not responsible for any of your profit and losses. So
Good evening guys, welcome back to our channel feenvest. उम्मीद है आप सबके ट्रेडिंग डेज अच्छे जा रहे होंगे। अगर नहीं जा रहे होंगे तो इस वीडियो को देख लीजिए, आपको प्रॉपर लेवल्स मिल जाएंगे और आपके ट्रेडिंग डेज अच्छे जाने लगेंगे। थर्टी दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी के लिए जो हमने आपके लिए लेवल्स प्रोवाइड किए थे यूट्यूब पे, अगर आप देखें तो हमने आपको लेवल प्रोवाइड किए थे लिंड इंडिया और पी वी आर। लिंड इंडिया में हमारा क्या हुआ था, बाई साइड के तीनों टारगेट प्राइस ईजिली अचीव हो गए थे और जो हमारे पी वी आर था उसमें बाई साइड का एक और शॉर्ट सेलिंग साइड का एक टारगेट प्राइस अचीव हो पाया। क्योंकि देखिए ये स्टॉक जो था मूवमेंट नहीं दे पाया जैसे कि ये देता है। अगर आप जाके चेक करेंगे जैसी मूवमेंट ये देता है वो वैसी मूवमेंट नहीं दे पाया, बट फिर भी इसने अपना पहला टारगेट प्राइस और दोनों साइड पहला टारगेट प्राइस अचीव कर लिया। अब मैं एक चीज़ आपको बता दूं, पहला टारगेट प्राइस हमेशा मैं स्मॉल देता हूँ, इतना छोटा भी नहीं ज़्यादा बड़ा भी नहीं, मीडियम साइज का देता हूँ, ताकि आपको अगर स्टॉक मूवमेंट ना दे पाए तो भी आपके टारगेट प्राइस अचीव हो जाए। अब मैं आपको लिंड इंडिया की बात कर देता हूँ। इसका मैं आपको तो अगर आप चार्ट देख रहे हो लिंड इंडिया का, आपको ये मूविंग एवरेज दिख रहा होगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आ, ये मूविंग एवरेज जो है वो इसी लाइन में है अप्रॉक्स अप्रॉक्स, और ये जो है ये ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ है, यानी कि इसमें मूवमेंट देखने को नहीं मिली, मिली लेकिन एट the last मिली, जिसने हमारे बाई साइड के तीनों टारगेट प्राइस इजीली अचीव कर दिए। पहले ये स्टॉक जो था ये स्टॉक गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद ये ऊपर गया, उसके बाद ये नीचे आया। इसने हमारी कंडीशन फुलफिल करने के बाद जब हमारा बाई का प्राइस टिकट किया, फिर उसके बाद ये इसी लेन में चल रहा था, हमारा स्टॉप लॉस की कुछ पॉइंट ऊपर ये चल रहा था, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस था इस लाइन पे, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस चल रहा था, इसने ये टच नहीं किया, इसी लाइन में up and down up and down कर रहा था, जैसे कि आप मूविंग मूविंग एवरेज देख रहे होंगे। और उसके बाद हुआ क्या कि ये एकदम से बढ़ा और इसने हमारे सारे टारगेट प्राइस इजीली अचीव कर लिए। तो मैं अपने न्यू व्यूअर्स को बता दूं एक बार, अगर स्टॉक गैप अप ओपन होता है, मान लीजिए ये हमारी बाइंग प्राइस है, सॉरी वो लाइन गलत हो गई थी, मान लीजिए ये जो स्ट्रेट लाइन है ये हमारी बाइंग प्राइस है और ये जो स्ट्रेट लाइन है हमारी शॉर्ट सेलिंग प्राइस है, मान लीजिए, अज्यूम कर लीजिए। और स्टॉक अगर जो है स्टॉक गैप अप ओपन होता है, मान लीजिए यहाँ पे कहीं पे ओपन होता है, तो आप क्या करेंगे, वेट करेंगे टेन ए एम तक उस स्टॉक के गैप फिल होने का। यहाँ से स्टॉक जो है गैप फिल कैसे करेगा, ये स्टॉक जो है यहाँ से नीचे आएगा, उसके बाद एक मिनट का होल्ड लेगा, यानी कि अप एंड डाउन करेगा, फिर दोबारा से ऊपर जाएगा, तब आप इसे बाय करेंगे अगर स्टॉक गैप अप ओपन हो पाता है। यही कंडीशन सेम होती है गैप डाउन ओपन होने के लिए। अगर स्टॉक यहाँ पे ओपन होता है और आपका जो स्टॉक है वो मूवमेंट देता है, यानी कि अप साइड जाता है, यहाँ पे होल्ड लेता है एक मिनट का, तब दोबारा वापस आता है, तब आप इसे शॉर्ट सेल करेंगे। तो gap up gap down open होने के बाद ये कंडीशन आपको अप्लाई करनी है, टेन ए एम के अंदर अंदर ये गैप रिफिल हो जाना चाहिए, क्योंकि उसके बाद आपको मूवमेंट नहीं मिल पाता, आपका टारगेट नहीं अचीव हो पाएगा। मतलब हो तो जाएगा बट जो है आप अपनी तरह से कोई कमी नहीं रखेंगे। इसलिए अगर टेन ए एम के बाद अगर ये गैप रिफिल होता है, यानी कि टेन टेन या फिर टेन ट्वेंटी, टेन टेन या फिर टेन फिफ्टीन तक आप मान सकते हैं कि हाँ गैप रिफिल हो गया तो मैं चल सकता हूँ, बट उससे ज़्यादा लगेगा तो नहीं करेंगे, स्टॉक को छोड़ देंगे क्योंकि वो मूवमेंट नहीं पकड़ पाएगा।
बाकी के ये जो दो स्टॉक थे मैंने आपको Telegram channel पे प्रोवाइड किए थे। मॉर्निंग में Telegram channel पे दो कॉल्स मैं प्रोवाइड करता हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए। बाई साइड के तीन और शॉर्ट सेलिंग साइड के दो टारगेट प्राइस इसमें हमारे अचीव देखने को मिले। बाई साइड का एस एल हिट हमारा हो गया था। अब कोई ना कोई स्टॉक एक जगह से जो है मिस कर ही जाता है, तो यहाँ पे हमारा मिस हुआ, तो यहाँ पे हमारा बाई साइड का एक ही एस एल हिट हुआ, वो भी हमारा रिकवर हो गया। जब शॉर्ट सेलिंग आपने करी होगी इसकी तो दोनों टारगेट प्राइस इजीली अचीव हो गए थे, तो हमारा रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा। तो thirty thirty first December two thousand twenty के लिए हमने जो लेवल चुना है, सबसे पहले आपके लिए चुना है ए बी बी। जब आप बाई करके चलेंगे one two one zero point one zero, यानी कि one two one point one zero जब हो जाएगा तब आप इसे बाय कर लेंगे। Exact one two one zero पे आप इसे बाय नहीं करेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा आपका वन टू जीरो जीरो का, टारगेट प्राइस रहेगा आपका one two one five, one two two five और वन टू थ्री फाइव का। पहला टारगेट प्राइस एज यूजुअल मैं स्मॉल देता हूं ताकि अगर स्टॉक मूवमेंट भी ना दे तो भी आप अपना टारगेट अचीव कर पाए। मूवमेंट ना दे यानी कि ज़्यादा अप एंड डाउन ना हो, फ्लैट मार्केट पे चले। जैसा कि अभी मैंने आपको दिखाया था लिंडे इंडिया का, आपके जो मूविंग एवरेज था वो एक ही लाइन पे चल रहा था, तो उसी के अकॉर्डिंग अगर पहला टारगेट प्राइस आप जो है छोटा मैं देता हूँ बाई साइड और शॉर्ट सेलिंग, अगर स्टॉक गैप अप ओपन होता है या फिर गैप डाउन होता है तो भी आपका टारगेट अचीव हो जाए, इसलिए मैं पहला टारगेट प्राइस हमेशा स्मॉल देता हूँ। तो ये एक आप सेफ्टी के लिए मैं लेके चलता हूँ ताकि अगर स्टॉक कोई गड़बड़ी करे तो भी आपको एक ना एक टारगेट अचीव होकर मिले। तो शॉर्ट सेलिंग का जो लेवल है हमारा वन वन नाइन एट का है, स्टॉप लॉस है वन टू जीरो एट का, टारगेट रहेगा one one nine three, one one eight five और वन वन सेवन फाइव पे। ध्यान देखेंगे वन वन नाइन एट यानी कि one one nine seven point nine zero पे आप इसे शॉर्ट सेल करेंगे, exact one one nine eight पे नहीं करेंगे। और आप अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं या या फिर आप चाहते हैं कि आपको जो लेवल्स है वो फाइव हंड्रेड की रेंज में मिले, ये लेवल्स बड़े हो रहे हैं, आप हमारे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, इंट्राडे सीखना चाहते हैं, तो आपको WhatsApp नंबर डिस्प्ले पे दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp नंबर मिल जाएगा, आप हमें कांटेक्ट कर लीजिए। बाकी की डिटेल हम व्हाट्सएप पे डिस्कस कर लेंगे। तो बात कर लेते हैं गोदरेज प्रॉपर्टीज़ की। आप इसे बाय करके चलेंगे वन थ्री नाइन फोर पे, one three nine four point one zero as usual. Stop loss रहेगा वन थ्री एट फोर का। अब स्टॉप लॉस भी कैसे हिट होगा, जब इस वैल्यू से नीचे जाने लगेगी वैल्यू, यानी कि वन थ्री एट फोर से नीचे जाने लगेगी value one three eight three point nine zero जब आ, हो जाएगी तब आप इस अपना एस एल हिट मान के ट्रेड से बाहर आएंगे। टारगेट रहेगा वन थ्री नाइन नाइन का, वन फोर जीरो सेवन और वन फोर वन एट का। शॉर्ट सेलिंग प्राइस रहेगी वन थ्री एट टू, जो है आप one three eight one point nine zero पर आप इसे शॉर्ट सेल करेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा वन थ्री नाइन टू, यानी कि one three nine two point one zero जब हो जाएगा तब अपना एस एल हिट मान के ट्रेड से बाहर आएंगे। टारगेट रहेगा one three seven seven, one three seven zero, one three six zero का। ध्यान रखेंगे, पहला टारगेट प्राइस स्मॉल स्मॉल ले देता हूँ मैं ताकि आप जो हैं हमेशा प्रॉफिट में रहें कुछ भी करके, यानी कि अगर स्टॉक मूवमेंट ना भी दे तो भी आप प्रॉफिट में रहें। डिस्प्ले में आपको हमारा WhatsApp नंबर मिल रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप हमें कांटेक्ट कर लीजिए। बिलो फाइव हंड्रेड के लेवल, फाइव हंड्रेड की रेंज में जो लेवल्स है मैं मॉर्निंग में प्रोवाइड करता हूं, तो आप हमें कांटेक्ट कर लीजिए, बाकी की डिटेल हम वहाँ डिस्कस कर लेंगे। इस वीडियो को इतना लंबा नहीं खींचेंगे, मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। कल जो है हमारे टू थाउजेंड ट्वेंटी के आखिरी ट्रेड है, तो अच्छे से कीजिएगा। तब तक मिलते हैं आपको नई वीडियो के साथ।